पहले तो आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम।
राधे श्याम।
राम ही केवल प्रेम पियारा, जान लेहु जो जान निहारा। मैं हर दिन रामचरितमानस और श्रीमद् भागवत का पाठ करता हूँ, लेकिन एक दिन ऐसा आ जाता है कि ऐसा लगता है ये सब पोथियाँ वगैरह ऐसा बांध के, कपड़ा में बांध के ऐसा ऊपर रख दूँ। ये मेरे जीवन में कम से कम महीना में एक दो बार तीन बार ऐसा आ जाता है। तो ये क्यों ऐसा हो रहा है, यही मेरे समझ में नहीं है।
जीवन में कोई ऐसी घटना घटती है महीने में एक दो बार कोई? कभी होता है ऐसा कि नहीं?
हाँ, होता है।
है ना?
कभी-कभी आसपास के लोग चिल्लाते हैं, क्योंकि मैं सुबह चार बजे उठ के पूजा पाठ वगैरह करता हूँ, तो आसपास के लोगों को वो आरती वगैरह वो समझ बुरा लगता है।
हम्म। आपको जो करना है वो करते रहिए।
हाँ, लेकिन
विशेष ध्यान अगर ये रख सकते हैं कि मेरे पूजा पाठ से कोई डिस्टर्ब ना हो तो उतनी सावधानी आप बरत लें, पहली बात। दूसरी बात, एक स्थिति ये भी है कि जब हम पूजा, कितने सालों से आप ये कर रहे हैं?
पाँच साल हो गए।
हाँ, तो कभी-कभी कोई मंत्र जब सिद्ध होने लगता है तो मन उचटने भी लगता है। हो सकता है रामायण की या भागवत की कृपा आपके ऊपर हो रही हो, उससे पहले आपके मन को भटकाया जा रहा हो। और दूसरी बात यह है कि आपके अभी तक कोई गुरु जी भी नहीं थे, आज आपने दीक्षा भी ली है, तो गुरु के बिना जो रन आप कर रहे थे वो शायद इसी चीज़ के लिए था कि अभी तुम एक व्यर्थ दौड़ कर रहे हो, पहले ऐसा कोई सारथी पकड़ो जो तुम्हारे रथ को चला सके। तो शायद आज जो आपको प्राप्त हुआ है, इसके बाद जब आप ये जाप करेंगे तो आप एक मूल बात समझ लीजिए, धर्म की राह पर चलकर, रामायण में रामायण का पाठ करते हैं ना, रामायण में कहा है, जे हरि भगत हृदय नहीं आनी, जीवित सब समान सो प्राणी।
हाँ, रामचरितमानस।
जिस मनुष्य के हृदय में भगवत भक्ति नहीं है वो जीव जीव नहीं है, वो तो मृत है, सब है, मुर्दा है। ऐसे मुर्दे को छूकर पाप लगता है। तो आप उसी मानस की चौपाई को ये जीवन भर के लिए आज के बाद याद कर लो कि चाहे जो हो जाए, मुझे अपने गोविंद की भक्ति अपने हृदय से जाने नहीं देनी। जीते जी मरूंगा नहीं और मर कर भी मरूंगा नहीं, मर कर भी अमर होना है, क्योंकि मुझे भक्ति करनी है।
और भगवान से प्रेम कैसे हो?
अब इससे शुरू हो जाएगा आज के बाद।
अच्छा, धन्यवाद। राधे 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 राधे।
अटैचमेंट बनाए रखिए, ठीक। ये जो पाठ आप कर रहे हैं इसको करते रहिए, निश्चित आपका और जो प्रेम है ईश्वर के प्रति, ईश्वर को सर्वव्यापी समझ लीजिए, कण कण में व्याप्त है। तो जो जीव आपसे परेशान है उनमें भी ईश्वर का ही दर्शन कीजिए, और जब आप उनमें भी ईश्वर का, जो आपका अपमान करे, अगर आप उसका सम्मान करने की क्षमता अगर आप करें तो निश्चित आपका प्रेम हो जाएगा। बोलो राधे राधे।